नमस्कार, NIOS के स्टूडियो में आप सभी का स्वागत है। मैं डॉक्टर सुनीता सिंह, सहायक आचार्य, शिक्षा संकाय, दिल्ली विश्वविद्यालय। आज हम सभी शीर्षक चिंतन के Upkaran:Mind Map और CORT पर चर्चा करेंगे। CORT पर चर्चा करने से पहले हम सभी आपसी समझ से चिंतन क्या है इसको समझने का प्रयास करते हैं। चिंतन एक मानसिक प्रक्रिया है जिसमें वातावरण से मिलने वाली सूचनाओं का मानसिक जोड़-तोड़ किया जाता है। चिंतन को प्रत्यक्ष रूप से तो नहीं देखा जा सकता, लेकिन इसको व्यवहार के आधार पर जान सकते हैं। सामान्यतया जब भी किसी व्यक्ति के सामने कोई समस्या आती है तो वह समस्या समाधान हेतु चिंतन प्रक्रिया में डूब जाता है। इस प्रकार चिंतन एक मध्यस्थ प्रक्रिया है। यह एक अव्यक्त मानसिक प्रक्रिया है। यदि हम चिंतन के विभिन्न तत्वों की बात करें तो मनोवैज्ञानिक विटेकर के अनुसार चिंतन के प्रमुख तत्व इस प्रकार हैं। निश्चित रूप से चिंतन में लक्ष्य निर्धारित होता है, वह किसी लक्ष्य को लेकर के किया जाता है। चिंतन में समस्या होती है। जब भी हम किसी समस्या से ग्रस्त होते हैं, अनायास ही हम उस समस्या के समाधान हेतु आगे बढ़ते हैं और अपनी पूर्व अनुभूतियों के आधार पर उस समस्या का समाधान करने के लिए एक नए तरीके को खोजने का प्रयास करते हैं। इस प्रकार लक्ष्य, समस्या, गत अनुभूति, ये सभी चिंतन के तत्व हैं। प्रत्येक व्यक्ति के जीवन में समस्याएं आती रहती हैं, समाधान होते रहते हैं, लेकिन उसमें अभिप्रेरणा एक महत्वपूर्ण तत्व है, मोटिवेशन लेवल। चिंतन में मोटिवेशन, अभिप्रेरण भी एक प्रमुख तत्व के रूप में है। जब हम अपनी पूर्व अनुभूतियों के आधार पर चिंतन करते हैं तो उसमें विभिन्न प्रकार की ट्रायल एंड एरर, प्रयत्न व भूल भी होती हैं और उसी प्रयत्न और भूल के बाद हमें हम अपनी समस्या के समाधान तक पहुंचते हैं। चिंतन में केवल प्रयत्न, भूल और अभिप्रेरण ही नहीं, बल्कि आंतरिक संभाषण भी होता है। मनुष्य मौन में बैठ करके भी चिंतन करता रहता है और उसके आंतरिक मन से बातें करते हुए, चिंतन करते हुए उस समस्या के प्रत्येक पहलू पर जाता है। चिंतन में आंतरिक संभाषण करते समय उसके मन मस्तिष्क पर विभिन्न प्रकार के प्रतीक भी प्रतिबिंबित होते हैं। इस प्रकार विटेकर ने इन तत्वों की चर्चा की। यदि हम चिंतन के उपकरणों की बात करें तो चिंतन के उपकरण जैसा कि अमुक चित्र में दिखाई दे रहा है, questioning, concept, cognitive research trust और MiND Map. इन तत्-, इन उपकरणों को हम प्रश्नीकरण, संप्रत्यय, MiND Map और CORT के रूप में जानते हैं, जो एक थिंकिंग टूल्स के रूप में आजकल की शिक्षा प्रणाली में प्रयुक्त होते हैं। आज हमारी चर्चा का विषय है CORT।
हम सभी को जिज्ञासा होगी कि ये CoRT है क्या और ये कॉन्सेप्ट किसने दिया। डॉक्टर डी बोनो ने लेटरल थिंकिंग, पार्श्व चिंतन की उत्पत्ति की। और लेटरल थिंकिंग क्या होती है, इस पे मैं आपको बताती हूँ। Lateral thinking means out of box thinking. जब आप किसी थिंकिंग को करते समय एक सामान्य नज़रिए से सोचने के अलावा एक नए तरीके से सोचना शुरू करते हैं, स्टेप बाय स्टेप शुरू करते हैं, तो वह थिंकिंग लेटरल थिंकिंग के रूप में वर्गीकृत की जाती है। CORT के ता, से तात्पर्य है कॉग्निटिव रिसर्च ट्रस्ट। इसे डॉक्टर डी बोनो ने दिया। इनके अनुसार चिंतन का कौशल उपकरणों के द्वारा विकसित किया जा सकता है। इन्होंने अपने CORT test में विभिन्न प्रकार के टूल्स दिए, जिसकी आगे चर्चा करेंगे। इनके अनुसार अधिकांश व्यवहारिक चिंतन प्रत्यक्षीकरण की अवस्था में उत्पन्न होता है। चिंतन के विभिन्न प्रकारों को देते हुए डी बोनो ने निम्न प्रकार के प्रयोग किए। इसमें जो पहला थिंकिंग है, इसको उन्होंने कहा ब्रेथ और डायरेक्शनल थिंकिंग। डायरेक्शनल थिंकिंग जिसे हम कहते हैं निर्देशित चिंतन। ब्रेथ अर्थात विस्तार पूर्वक चिंतन। जब हम अपने परसेप्शन को, अपने प्रत्यक्षीकरण को विस्तार देते हैं, ब्रॉड करते हैं, ओपन माइंडेड होते हैं और प्रत्येक पक्ष और प्रत्येक पहलू पर जाकर के सोचते हैं, तब उसे हम डायरेक्शनल थिंकिंग के रूप में वर्गीकृत करते हैं। दूसरा डी बोनो जी ने ऑर्गेनाइजेशन की बात की है, जिसे इन्होंने ऑर्गेनाइजिंग थिंकिंग कहा है। निश्चित रूप से किसी भी समस्या के समाधान पर पहुँचने के लिए एक अच्छे परिणाम की प्राप्ति हेतु हम असंगठित तरीके से, अव्यवस्थित तरीके से नहीं पहुँच सकते। अतः हमारे बालकों में, हमारे अध्यापकों में, हमारे प्रशिक्षार्थियों में एक ऑर्गेनाइज थिंकिंग निश्चित रूप से पैदा करनी चाहिए। आगे चलकर हम उन टूल्स की बात करेंगे जिनके तहत हम ऑर्गेनाइज थिंकिंग उत्पन्न कर सकते हैं। डी बोनो ने तीसरा जो थिंकिंग का टाइप बताया है उसे कहा है इंटरैक्टिव थिंकिंग, अंतःक्रिया चिंतन। अंतःक्रिया चिंतन के अंतर्गत हम डायलॉग करते हैं, इंटरेक्शन करते हैं, हम डिबेट करते हैं, हम एक दूसरे से बात करते हैं और केवल एक दूसरे से ही बात नहीं करते बल्कि हम अपने अंदर भी बात करते हैं। और यह इंटरैक्टिव थिंकिंग, यह अंतःक्रिया चिंतन हमें समस्या के समाधान की तरफ ले जाता है। इंटरैक्टिव थिंकिंग के क्या फ़ायदे हो सकते हैं, इसको डी बोनो ने चर्चा किया कि इंटरैक्टिव थिंकिंग के द्वारा जब हम दो लोग डायलॉग करते हैं तो हम उसमें प्रोज एंड कॉन्स, हम उसके फ़ायदे, उसके नुकसान, उसके प्लस, उसके माइनस, उसके प्रोज कॉन्स के साथ साथ उसकी S W O T analysis भी करते हैं। इस प्रकार से प्रत्येक पक्ष पर जाकर के एक क्रिटिकल थिंकिंग, एक आलोचनात्मक चिंतन का विकास होता है इंटरैक्टिव थिंकिंग के द्वारा।
अगले थिंकिंग में आते हैं हम, जिसको चौथा प्रकार कहा है, जो है सृजनात्मक चिंतन। सृजनात्मक चिंतन जिसको आजकल हम बहुत ज़्यादा साइकोलॉजी में यूज़ करते हैं कि टीचिंग बाय कंस्ट्रक्टिविस्ट अप्रोच, हम रचनात्मक तरीके से बच्चे को पढ़ाएं, क्रिएटिव लर्नर बनाएं। इसको इन्होंने डिज़ाइन थिंकिंग के रूप में बताया। क्रिएटिविटी के लिए ज़रूरी नहीं है कि आपका आयु बहुत अधिक हो, आप कम बुद्धि लब्धि के एक कुम्हार को भी देखते हैं कि वो कितनी सुंदर रचनाएं निर्मित करता है। तो सृजनात्मक चिंतन आपके कला पक्ष को भी मजबूत करता है, आपके साहित्य को मजबूत करता है। कक्षा में सृजनात्मक चिंतन किस प्रकार से उत्पन्न करें, डाइवर्जेंट लर्निंग थिंकिंग किस प्रकार से उत्पन्न करें, इस पर डी बोनो ने कुछ टूल्स को दिया है। सृजनात्मक चिंतन फिर कहीं रिजिड थिंकिंग से हटकर एक फ्लेक्सिबल, एक लोचनीय, एक नवीन, एक विस्तार पूर्वक किया गया चिंतन है। अगला चिंतन है सूचना एवं भावनात्मक चिंतन, जिसे कहा है information and feeling, information gathering and assessment. मनुष्य एक भावनात्मक प्राणी है, वह जब भी कहीं सूचना प्राप्त करता है तो उसमें अपने पक्षों को लगा करके एक फीलिंग डेवलप करता है। इसको भी डी बोनो जी ने बताया है। नेक्स्ट इन्होंने बताया है ऑपरेटिव थिंकिंग, जिसे कहते हैं क्रियात्मक चिंतन। ऑपरेटिव थिंकिंग यह एक एक्शन ओरिएंटेड थिंकिंग है। हम किसी भी प्लान को बना लेते हैं, योजना कर लेते हैं, लेकिन जब तक क्रियात्मक रूप से वह कितने दिन में पूरा हो सकता है, शॉर्ट टर्म हो सकता है, लॉन्ग टर्म हो सकता है, उसके क्या कंसिक्वेंसेस हो सकते, कितने समय के बाद हमें उसकी प्राप्ति हो सकती है, जब हम इन सभी पक्षों पर ध्यान देते हैं तो उसे कहते हैं operative thinking. CORT thinking programme के अंतर्गत डी बोनो जी ने चिंतन कार्यक्रम को विभिन्न तरीके से, विभिन्न टूल और टेक्निक से बताया है, जिसके कुछ नाम मैं आपके सामने पढ़ रही हूँ, जिसे हम कहते हैं P M I plus minus interesting, C A F consider all factors, O P V others people's view, F I P first important priority, C and S consequences and sequels, A G O aims goals and objective, A P C alternative possibilities and choices. अब हम विस्तार पूर्वक प्रत्येक CORT चिंतन कार्यक्रम के प्रत्येक टूल पर बात करेंगे। CORT चिंतन उपकरण के चिन्ह इस प्रकार दिखाई दे रहे हैं आपको स्क्रीन पर, जिसमें पहला स्क्रीन पे जो चित्र दिख रहा है, जो एरो वाइज है, वो प्लस माइनस और इंटरेस्टिंग को दिखा रहा है। दूसरा इसमें जो राउंड करके घूम के बना है, कंसीडर ऑल फैक्टर्स का है। तीसरा इसमें फर्स्ट इंपॉर्टेंट प्रायोरिटी, देखिए इसमें पांच चिन्ह के बाद एक गोला बना हुआ है, इसमें दो चिन्ह ये प्रदर्शित करते हैं कि हमारी प्रायोरिटी है। इसके बाद देखिए एपीसी का चिन्ह है और इधर किनारे के साइड अगर हम लेफ्ट साइड आएँ तो इसे हम कहते हैं अदर्स पीपल्स व्यू।
यानी प्रत्येक व्यक्ति के नज़रिए को लेना है। फिर देखिए इसमें एक सर्कल बना के एक एरो बना है, जिसे हम कह रहे हैं ए जी ओ का चिन्ह है, जिसे हम कहते हैं एम, गोल और ऑब्जेक्टिव। इसके बाद देखिए सी एंड एस है, इसे कहते हैं कंसिक्वेंसेस एंड सीकल्स। फिर इसके बाद नीचे की तरफ कंसीडर ऑल फैक्टर्स में एक एरो बन करके घूम के गया है। ये चिंतन उपकरण के चिन्ह हैं जिसको डी बोनो जी ने डेवलप किया। आगे हम बात करेंगे प्लस माइनस इंटरेस्टिंग पर। आमतौर पर जब भी कोई विचार लोगों के समक्ष प्रस्तुत होता है तो लोग इसका समर्थन या खिलाफत करते हैं। वे इसका समर्थन या खिलाफत करते समय कुछ अपने तर्क, अपनी भावनाओं का इस प्रयोग से करते हैं कि वह उसे सही सिद्ध करने लगते हैं। ऐसी परिस्थिति में वह उस समस्या से के प्रत्येक पक्ष पर ध्यान नहीं देते। डिबोनो जी का कहना है कि पीएमआई का उपयोग बच्चों के साथ, छात्रों के साथ करें, उन्हें ये सिखाएँ कि चलो एक विचार लेना उचित है, परंतु उस विचार के अलग-अलग पक्षों पर भी ध्यान देना चाहिए। लाइक हम लोगों ने पढ़ा S W O T analysis, strength weakness opportunity threat analysis कहते हैं। इसमें हम प्रॉस और कॉन्स को जानते हैं। यह जो पी एम आई है हमारे अंदर क्रिटिकल थिंकिंग को पैदा करती है। प्लस माइनस इंटरेस्टिंग को आगे कंटिन्यू करते हुए देखते हैं। इसके अंतर्गत जो प्लस है इसमें हम उस विचार के पीछे निहित प्रत्येक सकारात्मक पहलू, उसके पसंद आने के कारण, उससे होने वाले फ़ायदे के विषय में विचार करते हैं। माइनस के अंतर्गत समस्या में जो भी नकारात्मक पहलू है, जो भी नापसंदगी के कारण है, उसके विषय में विचार करते हैं। इंटरेस्टिंग के अंतर्गत रुचिकर उपयोग पर ध्यान देते हैं। देखिए स्क्रीन पर एक उदाहरण दिखाई दे रहा है। यदि यात्री बस से सभी बैठने की सीट को हटा दिया जाए तो संभावित पीएमआई क्या होगी? इस उदाहरण पर चर्चा करते हैं। यदि इसके प्लस को देखें तो यदि यात्री बसियों बस में से सभी बैठने की सीट को हटा दी जाए तो निश्चित रूप से अधिक संख्या में लोग उस बस में यात्रा कर सकते हैं, आसानी से उसमें से उतर सकते हैं। लेकिन उसके नेगेटिव में अगर हम जाएं, माइनस में जाएं, तो वहाँ पे देखते हैं कि जो बुज़ुर्ग हैं और जो बच्चे हैं वो बस में से जब बस अचानक रफ्तार में रुकेगी तो गिर सकते हैं। बच्चों को ले जाना उसमें दिक्कत होगा, उसमें सामान कहाँ रखेंगे इसकी दिक्कत होगी। और अगर हम इंटरेस्टिंग की बात करें तो एक उदाहरण हो सकता है कि हमें दो प्रकार की बसें निर्मित करनी चाहिए, एक जिसमें सीट हो और एक जिसमें सीट ना हो। इस प्रकार से बच्चों को विभिन्न उदाहरण दे करके हम उन, उन्हें उनके अंदर पीएमआई की टेक्निक के द्वारा एक नई तरीके से किस प्रकार हम उसके संभावित सकारात्मक और नकारात्मक पहलू के साथ साथ उसमें रुचिपूर्ण तरीके से भी सोचने की गति को पैदा कर सकते हैं। दूसरी टेक्निक इन्होंने जो दी है उसका नाम है C A S, consider all factors. इसके अंतर्गत समस्या के संभावित सभी कारकों पर ध्यान दिया जाता है।
इसको उदाहरण से हम समझाएंगे, समझेंगे। यदि कोई परिवार कार खरीदने की योजना बनाता है तो कार के दाम, रंग, इंजन की पावर, मैकेनिकल पार्ट्स, कार के अंदर की जगह, टैक्स कितना लगेगा, उसकी रीसेल वैल्यू क्या होगी आदि सभी कारकों पर ध्यान देता है। जब वह सभी कारकों पर ध्यान देता है तो इसे कहते हैं कि वो अपनी जेब में रहने वाले पैसे सब पर ध्यान देते हुए किसी निर्णय पर पहुंचता है। यहाँ पर थिंकिंग में ध्यान देना चाहिए कि कई बार हम किसी एक ही पक्ष को लेकर के इतने बायस्ड हो जाते हैं, इतने इतने उसमें डूब जाते हैं कि हम अन्य फैक्टर्स का ध्यान नहीं देते। डिबोनो जी का कहना है कि हमें किसी भी समस्या का समाधान करते समय, समस्या आ जाने पर या कोई भी विचार आने पर या किसी भी व्यक्ति से मिलने पर उसके प्रत्येक फैक्टर से संबंधित बात करें। जैसे अक्सर कक्षाओं में समस्याजनक या कमज़ोर छात्र होते हैं जिनकी शैक्षिक उपलब्धि उतनी ज़्यादा नहीं आती। ऐसी परिस्थिति में हम केवल छात्र के पीछे लगकर एक शिक्षक के रूप में उसका समाधान ढूंढते हैं, नहीं, वहाँ पर प्रत्येक स्टेक होल्डर से बात करनी चाहिए, उस छात्र के अभिभावक से बात करनी चाहिए, उस छात्र को अन्य ट्यूशन टीचर से बात, उसके पीयर ग्रुप से बात करनी चाहिए, उसके साथी समूह से बात करनी चाहिए, उसके, उससे जुड़े प्रत्येक पहलू पर ध्यान देते हुए हमें उसकी कमजोरी का कारण पता करना चाहिए। ऐसी ऐसी थिंकिंग से हमें समस्या का बेहतर समाधान प्राप्त हो सकता है। इसके बाद हम बात करेंगे ओपीवी, जिसे इन्होंने कहा अदर्स पीपल्स व्यू। ये टेक्निक डिमोनो जी की कहती है कि अदर्स पीपल्स व्यू, इसमें समस्या से संबंधित सभी लोगों के नज़रिए पर ध्यान दिया जाता है। अक्सर बातचीत के दौरान जब भी हम बात करते हैं तो हम अपनी ही बातों पर इतना बायस्ड हो जाते हैं कि हमारी सुनने की क्षमताएं ख़त्म हो जाती हैं और हम दूसरे के नज़रिए को गलत साबित करते हुए जजमेंटल हो जाते हैं। जब हम अदर्स पीपल्स व्यू, दूसरे के नज़रिए को लेकर के भी बात करते हैं तो हम निश्चित रूप से जजमेंटल नहीं होते और निष्पक्षता से किसी एक निर्णय पर पहुंच, पहुंचते हैं और वह एक सब्जेक्टिव नहीं, एक ऑब्जेक्टिव डिसीज़न होता है। यदि बच्चों में बचपन से ऐसी थिंकिंग पैदा की जाएगी जिसमें वो दूसरे के व्यू को भी लेकर के सोचना शुरू करेंगे, मेरा ये एक शब्द में कहना होगा कि हम यह मान लें कि प्रत्येक व्यक्ति अलग है, इंडिविजुअल डिफरेंसेस, लेकिन गलत नहीं है। कहीं ना कहीं यह एक ऐसे चिंतन की शुरुआत करता है कि हम एक दूसरे से अलग हो सकते हैं, लेकिन हम एक दूसरे को गलत सिद्ध करने के लिए नहीं पैदा हुए हैं। इस प्रकार से ओपीवी टेक्निक के द्वारा हम छात्रों के अंदर एक ओपन माइंड को विकसित करते हैं, उनकी, उनके, उनको एक ब्रॉड कंसेप्ट देते हैं, एक ब्रॉड परसेप्शंस देते हैं, जिसमें वो दूसरे की विचारों को भी आत्मसात करते हैं।
अदर पीपल व्यू के एक बेहतरीन उदाहरण को आप देख रहे हैं। देखिए, इसमें सात अंधे हैं जो कि एक हाथी पर चढ़े हुए हैं, क्योंकि उन्हें दिखाई नहीं पड़ता है, इसलिए हाथी के जिस अंग को वो छू रहे हैं उसी प्रकार का परसेप्शन वो डेवलप कर रहे हैं। लिखा है इट्स अ फैन. जो व्यक्ति उसके कान पर चढ़ा हुआ है उसे वह पंखे की तरह लगता है, जो व्यक्ति उसके पीठ पर चढ़ा हुआ है उसे वह हाथी दीवार की तरह लग रहा है। ब्लाइंड पर्सन, अंधे हैं ये लोग। जो उसके पैर को छू रहा है वो उसे पेड़ बता रहा है, जो उसकी पूंछ को छू रहा है वो उसे रस्सी बता रहा है, जो उसकी सूंड को छू रहा है वो उसे खंबा बता रहा है। इस प्रकार से हमारे जैन दर्शन में भी कहते हैं सप्तभंगी नय, यानी अदर्स पीपल्स व्यू, यानी दूसरे का परसेप्शन भी समझकर हमें सोचना चाहिए। अगला है एफ I P, जिसे हम कहते हैं फर्स्ट इंपॉर्टेंट प्रायोरिटी, प्रथम महत्वपूर्ण प्राथमिकता। इसके अंतर्गत चयनित कारकों में से सबसे महत्वपूर्ण कारकों, कारक को वोट्स देकर उनकी प्राथमिकता को निर्धारित करते हैं और वोट्स की वरीयता के आधार पर चयन करते हैं। अभी हमने आपको इससे पहले बताया था कंसीडर ऑल फैक्टर, जिसमें हम सभी कारकों की बात करते हैं। जब सभी कारक आपके सामने आ जाएं तो उसमें से आप प्रथम महत्वपूर्ण प्राथमिकता की तरफ बढ़ें। F I P, F I P ये कहती है कि प्रथम महत्वपूर्ण प्राथमिकता को तय करके आप किसी निर्णय पर पहुँचे। देखिए, एक बेहतर एग्जाम्पल आपके सामने है कि व्यक्ति जब कार खरीदने गया था तो उसके पास दस कारक थे। उस दस कारक में से जो बारह वोट आपके लिखे हुए हैं उसमें लिखा है the car is big enough for a family, यानी उसकी सबसे बड़ी प्राथमिकता है कि उसका पूरा परिवार उस कार में बैठ सके। तो बारह वोट उसको दे करके उसकी प्रायोरिटी एक लिस्ट बना ली इन सारे कारकों में से। दूसरे नंबर पे ग्यारह कह रहा है it is easy to get replacement part, यानी कार के प्रत्येक हिस्से के ख़राब हो जाने पर उसे आसानी से बदला जा सकता है, ये इसकी दूसरी प्राथमिकता है। तीसरी प्राथमिकता है the type of car and colour, car कैसी है और उसका रंग कैसा है। इस प्रकार से इन प्राथमिकताओं के आधार पर वह एक बेहतरीन निर्णय ले सकता है। तो एफ I P ये कहती है कि हमें अपनी थिंकिंग पर, किसी व्यक्ति को निर्णय पर पहुंचने के लिए फर्स्ट इंपॉर्टेंट प्रायोरिटीज़ को चयन करना चाहिए। नेक्स्ट टेक्निक डी बोनो जी की है कंसिक्वेंसेज एंड सीकल्स। इस प्रक्रिया के अंतर्गत किसी क्रिया के अग्रगामी परिणामों के शॉर्ट टर्म, मीडियम टर्म और लॉन्ग टर्म क्या परिणाम हो सकते हैं, इसको देखा जाता है। हमारे देश में विभिन्न पंचवर्षीय योजनाएं जो बनाई जाती हैं वो लॉन्ग टर्म में बनाई जाती हैं। यह योजना आयोग के द्वारा बनती है, लेकिन हमारे दैनिक जीवन में भी हम विभिन्न ऐसे निर्णय लेते हैं जिनके अग्रगामी परिणामों को हमें सोचना पड़ता है। इस प्रकार की थिंकिंग से हम लोगों में ये पैदा कर सकते हैं कि वो आगे आने वाले समय के लिए क्या हो सकता है उसको सोचें। नेक्स्ट है ए जी ओ, जिसे हम कहते हैं एम्स, गोल एंड ऑब्जेक्टिव।
लक्ष्य, ध्येय और उद्देश्य। निश्चित रूप से हम अपने जीवन में किसी भी सफलता को प्राप्त करने के लिए कुछ लक्ष्य बनाते हैं, कुछ ध्येय रखते हैं और कुछ उद्देश्यों को धीरे-धीरे समय अंतराल पर प्राप्त करते हुए अपने लक्ष्य की प्राप्ति करते हैं। इसको एक उदाहरण के द्वारा हम समझते हैं। शिक्षा संकाय द्वारा दिए गए शिक्षक प्रशिक्षण कार्यक्रम के लक्ष्य, ध्येय व उद्देश्य का निर्धारण करना। शिक्षक प्रशिक्षण कार्यक्रम के लक्ष्य हो सकते हैं एक बेहतर शिक्षक को तैयार करना। ध्येय हो सकता है कि दो वर्ष की शिक्षक प्रशिक्षण कार्यक्रम को अच्छे से चलाना, semester one, semester two, three, four सभी को एक अच्छे से रन कराना, ये हमारा गोल हो सकता है। लेकिन हमारे जो ऑब्जेक्टिव होते हैं वो कुछ निश्चित समय में प्राप्त करने के लिए होते हैं। उसमें हम एक निश्चित समय अवधि में उस ऑब्जेक्टिव को विशिष्टता देते हुए प्राप्त करने की कोशिश करते हैं। इस प्रकार डी बोनो साहब का कहना है कि हम किसी भी समस्या को जब लक्ष्य, ध्येय और उद्देश्य में बांट लेते हैं तो कितने समय में उस समस्या का समाधान हो सकता है, कितने समय समय में हम उसे अचीव कर सकते हैं लक्ष्य को, ये हमें पता लग जाता है। और ऐसी थिंकिंग छात्रों में पैदा करने से वह लक्ष्य निर्धारित होकर के एक बेहतर आउटकम की प्राप्ति कर सकते हैं। नेक्स्ट इनका उदाहरण दिया गया था जिसे हम कहते हैं APC technique, alternative possibilities and choices. इसके अंतर्गत व्यक्ति समस्या के समाधान हेतु विभिन्न विकल्प समाधान की तलाश करता है। जब हम बात करते हैं कि अल्टरनेटिव लेस, तो हम किसी एक समस्या के समाधान में एक ही प्रकार से चिंतन करते हैं, लेकिन अगर हम विभिन्न विकल्पों की तलाश करें, विभिन्न संभावनाओं को देखें और उसमें अपनी पसंद को तलाश करें तो निश्चित रूप से हमारा एक बेहतर समाधान प्रस्तुत होता है। तो एपीसी इनकी एक अलग टेक्निक है। इस प्रकार से हमने आज चर्चा की कि चिंतन के उपकरण में PMI, CAF, OPV, FIP, CNS, AGO और एपीसी किस प्रकार से छात्रों में चिंतन को विकसित कर सकते हैं। इसके अलावा डिबोनो साहब ने सिक्स हैट का भी प्रयोग किया। सिक्स हैट के अंतर्गत उन्होंने विभिन्न प्रकार की hats blue, black, red, pink, yellow, green ऐसी हैट्स का इस्तेमाल करके छात्रों में थिंकिंग की प्रक्रिया को बढ़ाने का कार्य किया। इसमें जो पीएमआई थी, प्लस माइनस और इंटरेस्टिंग, ये पीएमआई बच्चों में क्रिटिकल थिंकिंग को पैदा कर रही थी और इसके लिए उन्होंने येलो हैट का प्रयोग किया। येलो हैट से तात्पर्य था आशावादी चिंतन। दूसरा इन्होंने जो सी एफ इस्तेमाल किया, कंसीडर ऑल फैक्टर, इसमें उन्होंने एक डायरेक्शनल थिंकिंग की बात की, एक कंसीडर ऑल फैक्टर में ब्रेथ, विस्तार पूर्वक चिंतन की बात की और इसके लिए उन्होंने ब्लू हैट का इस्तेमाल किया है और इसे कहते हैं मैनेजिंग।
संगठन करना। तीसरा जो इन्होंने ओपीवी का इस्तेमाल किया, अदर पीपल्स व्यू। यह कहीं ना कहीं अदर पीपल व्यू हमारी संवेदनाओं से, हमारी फीलिंग से जुड़ा हुआ है, इसलिए इसके लिए इन्होंने रेड और पिंक हैट का इस्तेमाल किया है और इससे इमोशंस को इंगित किया है। नेक्स्ट है F I P, first important priority. First important priority हमारी ऑर्गेनाइजिंग कैपेसिटी को प्रदर्शित करती है। हम कितने अपनी प्रायोरिटीज़ को तय करके चलते हैं, कितने समय में इसे पूरा करना है, कौन सी हमारे लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरत बात है, ये हमारे संगठन की शक्ति को व्यक्त करता है और ऑर्गेनाइजिंग थिंकिंग बच्चों में एफ I P के द्वारा डेवलप होती है। आगे बात करते हैं सी एन एस की, कंसिक्वेंसेज एंड सिकल्स की। जब हम अपने consequences short term, long term, mid term परिणामों की तरफ आगे आने वाले क्या परिणाम होंगे इनके बारे में सोचते हैं तो यह एक ऑपरेटिव थिंकिंग को पैदा करता है, यह हमारे अंदर एक क्रियात्मक चिंतन को पैदा करता है, हमारे अंदर एक्शन को पैदा करता है। तो कंसिक्वेंसेस सी एंड एस को हम ऑपरेटिव थिंकिंग के अंतर्गत कैटेगराइज कर सकते हैं। फिर हम देखते हैं ए जी ओ, जिसे हमने अभी डिस्कस किया, एम, गोल एंड ऑब्जेक्टिव। यह भी हमारी एक्शन थिंकिंग से रिलेटेड है, क्योंकि हम अपने ऑब्जेक्टिव्स को एक ड्यूरेबल टाइम के साथ, एक विशिष्टता के साथ, एक विशिष्ट समय निर्धारण के साथ उस ऑब्जेक्टिव की प्राप्ति करते हुए अपने एम की तरफ बढ़ते हैं। अदर की बात करें हम ए पी सी की, अल्टरनेटिव पॉसिबिलिटीज़ एंड चॉइसेस की, तो कहीं भी आप देख लीजिए, जब आप विभिन्न विकल्पों की तलाश करते हैं, जब आप विभिन्न संभावनाओं की तलाश करते हैं, जब आप चॉइसेस में जाते हैं, तो बट नेचुरल आप में क्रिएटिविटी पैदा होती है। यह एक सृजनात्मक चिंतन की बात की गई है और इसे इन्होंने ग्रीन हेड से प्रदर्शित करते हुए आउटसाइड द बॉक्स की बात की है। आउटसाइड द बॉक्स की बात करते हुए हम ये देख रहे हैं इस प्रकार सी ओ आर टी में critical, directional, emotional, organising, operative, action oriented and creative thinking के साथ साथ डिसीजन मेकिंग थिंकिंग को हम छात्र में कैसे पैदा कर सकते हैं, इतने प्रकार के टूल्स दिए गए। निश्चित तौर पर अगर हम अपनी शिक्षण प्रणाली की बात करें तो आज तक हम how to talk, how to walk, how to read, how to write, इस पे ही अटके रह गए और जीवन थिंकिंग से चलता है। तो हमने सी ओ आर टी टूल की प्रासंगिकता की बात करें तो यह हमें how to think, किस प्रकार हम बच्चों में थिंकिंग को पैदा करें, जो थ्री आर्स थे वो हमारे शिफ्ट हो गए how to think की तरफ, कि छात्रों में कैसे एक अच्छी थिंकिंग को पैदा करते हुए, एक अच्छे डिसीजन मेकिंग को पैदा करते हुए उन्हें एक बेहतर नागरिक बनाएं। इसके लिए डी बोनो का सी ओ आर टी उपकरण निश्चित तौर पे प्रासंगिक है शिक्षक प्रशिक्षण कार्यक्रम के लिए, हमारे आने वाली पीढ़ी के लिए, हमारे छात्रों के लिए। इसी के साथ हम इसको समाप्त करते हैं। धन्यवाद।